हलो फ्रेंड्स वेलकम टू क्राफ्ट लाज मैं हूँ आर्ती गुपता और आज हम बहुत प्यारे प्यारे से डेकोर बनाने वाले अपने घर के लिए जिसे हमारे घर को बहुत अच्छे-च्छे सी ब्लेसिंग्स भी मिलेंगी और हमें बनाने में बहुत मज़ा भी आएगा पर राधा कृष्ण लिखा है और अब उसको वाइट बेस दे लेते हैं वाइट एक्रालिक कलर में आपर कर रही हूँ इसी तरह से आप भी अपने घर में अच्छे-च्छी सी वाइब्स देने के लिए इसी तरह से बहुत प्यारे-प्यारे से वाल डेकोर्स बना सकते हैं फट से इसका बेस कर लेते हैं तो जो कलर है हमारे पास वो बहुत अच्छे से निकल कर आए और इस वीडियो में इस डेकोर में हम लगाने वाले हैं सारे पैस्टल शेड्स तो बेस हमारा हो गया है और यह हमारा पहला पैस्टल शेड्स जो है पिंक शेड्स इसको फटा-फ हम दे देते हैं और यह बहुत ही प्यारा है इसके साथ मैंने ब्लू शेड लिया है यह देखिए इसके किनारे पर करने के लिए आप अपनी चॉइस का कलर यूज कर सकते हैं और अपने हिसाब से जैसे मैंने यहां पर राधा कृष्ण लिखा है इसी टाइप के ही हम लोग तो यह देखिए यह हम बॉर्डर बना लेते हैं और इसमें मिरर वर्क भी करेंगे ताकि यह पूरा का पूरा हमारा लिप बनाट रेडी हो चलिए इसको फटा फट से कंप्लीट कर लेते हैं उसके बाद मैं इसके बॉर्डर का कलर कर लोंगी और उसके बाद यह देखिए जो लीव्स मैंने यहाँ पर लगाई थी उस पर मैंने बहुत ही लाइट सा पेस्टल शेड लिया है ग्रीन का और ये भी हमारे पर जब शिल्पकार थोड़ी सी बच जाती है तो मैं उससे इस तरह की लीव्स बना के रख लेती हूँ क्योंकि अगर हमें उसका कोई काम नहीं है तो वो बहुत जल्दी ड्राय हो जाते हैं बट इन लीव्स को हम कभी भी यूज़ कर सकते हैं लास में येलो कलर का शेड दे रही हूँ मेरे पस पेस्टल में यहाँ पर बहुत लाइट लग रहा था तो मैंने नॉर्मल येलो के अंदर ही वाइट कलर को एड़ करके से बनाया है ये बहुत जल्दी बन जाते हैं आपके पास MDF कभी काम चल रहा होता है आपके घर में तब भी कुछ pieces आपके wooden pieces बच जाते हैं आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं आप canvas भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगा पर अब बहुत प्यारी सी एक line ही आपर लिख रही हैं, भाव मेरा मोहन जाने, प्रेम जाने, राधा तो इसी तरह कि प्यारी प्यारी सी line साप लिख सकते हैं, जो भी आप लिखना चाहें, कोई mantra लिखना चाहें आप लिख सकते हैं आपने देखा इसको बनाना कितना इजी है अभी तक हम बहुत स्मूथली चल रहे हैं यहाँ पर आपको बस दिहान देना है कि जो भी कलरिंग है उसमें लाइन सब्सक्राइब अगर आ भी जाती है तो भी आप उसको फ्लैट कर सकते हैं अपने फ्लैट ब्रश से तो बहुत इ यहाँ पर मैंने डायमंड शेप के मिरर्स लिए हैं आप कोई भी शेप ले सकते हैं यहाँ पर यह सब माटीरियल आपको बहुत एजली एमेजान से मिल जाता है दो तिन दिन में डिलिवरी हो जाती है इसकी तो आप पहां से परचेस करके प्यारे-प्यारे से होम डेको रा आप भी एजली वहां से परचेस कर सकते हैं यह लोकल स्टेशनर रिपर आम से मिल जाता है इसको भी सबसे पहले वाइट पेंट कर लेते हैं ताकि हमारे कलर्स बहुत सुंदर से निकल कर आएं सेम पेस्टर शेड्स में इसको बनाने वाली हूँ इस तरह का जब भी आप हो जाली कट आउट से उसके इंस्टेड ऑफ मिरर्स तो यह मैंने हॉबी इंडिया से ओर किये थे जब मैंने वाल पेंटिंग की थी तो वाल पेंटिंग पे मैंने श्रीनाथ जी बनाये थे और उस डेकुरेशन के लिए मैंने इनको मंगवाया तो यह जो बच्चेवी पीसिस और आप बहुत प्यारा सा डिकोर बनाके अपने घर को डिकुरेट कर सकते हैं जैसे कि कि हमने किया है अइभुप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा आप शेयर कर सकते इसे पने फ्रेंड के साथ और हमें कमेंड्स में जरूर बता कि आपको यह आईडिया कैसे लग बच्चे जड़ा कर city